स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Blind Service Department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। ज्ञान ज्योति नीलकंठ राय। दृष्टिहीनों के लिए शिक्षा तथा ज्ञान प्राप्त करने की सहज, सीधी साधी और सुविधाजनक मार्ग की खोज। दुनिया में पहली बार आदरणीय लुई ब्रेल ने ब्रेल लिपि का आविष्कार किया, जो आधारित है छह उभरे हुए बिंदुओं पर। ब्रेल लिपि आसानी से लिखी और पढ़ी जा सकती है। उस जमाने में प्रचलित दूसरी लिपियों की तुलना में कम से कम खर्च से लिखी और छपाई भी की जा सकती है। इसलिए श्री लुई ब्रेल ने अपने जीवन की अंतिम सांस तक ब्रेल लिपि का प्रसार विश्वभर में करने के लिए अथक परिश्रम किए। अंत में ब्रेल लिपि दृष्टिहीनों के लिए साधन बनी शिक्षा और ज्ञान प्राप्ति के लिए। उनके स्वर्गवास के बाद ऐसे में दृष्टिहीनों के लिए प्रेरणा स्रोत बनी हेलन केलर। अपनी बहुविकलांगता के बावजूद अभूतपूर्व यश प्राप्त कर दुनिया वालों के सामने ज्ञान का प्रकाश बिखरने वाली प्रतिमा के रूप में, जिससे विश्व के शिक्षाविद अंध कल्याण के क्षेत्र में कार्यरत सेवाव्रती प्रेरित होने लगे, दृष्टिहीनों को शिक्षित करने के लिए, उनका ज्ञानवर्धन करने के लिए और उनके सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास कार्यों को गति देने के लिए। सन एक हजार आठ सौ इक्यानवे साल में भारतवर्ष में डा। नीलकंठ राय, डा। Nilkanthrai Chatrapati नामक व्यक्ति उभर आया। उन्होंने अपना सारा जीवन भारतवर्ष में दृष्टिहीनों के लिए शिक्षा की सुविधा उपलब्ध करवाने के लिए और व्यावसायिक प्रशिक्षण देकर उनका सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास के लिए। जब हम पर गुजरती है, तब हमें ख्याल आता है दूसरों का। ऐसे में ही अगर समाज के सेवा कार्य में तन मन धन से व्यक्ति दृष्टिहीन होकर अपने व्यवसाय को अचानक गवा बैठे या बंद करने के लिए मजबूर हो जाए, तब अपने जीवन की नई शुरुआत करनी पड़ती है। उसी बदलाव की तरक्की करते करते वह अपने जैसे दूसरों को भी स्वाभिमान और सम्मानपूर्वक जीवनयापन करने के लिए सुलभ राह उपलब्ध करवाने में जी जान से जुट जाता है। सन एक हजार आठ सौ चौवन में बड़ौदा स्थित छत्रपति सयाजीराव गायकवाड़ रियासत में दफ्तर विभाग के प्रमुख श्री छत्रपति जी के घर में ज्येष्ठ पुत्र के रूप में जन्म हुआ नीलकंठ राय नामक बालक का।
जब उनकी आयु शिक्षा योग्य हुई तब छत्रपति परिवार अहमदाबाद आ गया। वहां उनकी शिक्षा श्री लल्लूभाई मुजुमदार के गुरुगृह में शुरू हुई। इसी प्रतिभावान बालक ने अंग्रेजी शिक्षा पूरी कर आईपी मिशन स्कूल अहमदाबाद में बॉम्बे यूनिवर्सिटी की माध्यमिक प्रमाण परीक्षा अच्छे नंबरों से उत्तीर्ण कर ग्रांट मेडिकल कॉलेज बॉम्बे से एस एम एस की पदवी प्राप्त कर वह Dr. Nilkanthrai Chatrapati बना। समाज सेवा में रुचि रखने वाले इस युवा डॉक्टर ने सन 1880 में अपने ही मकान में गरीबों के लिए अस्पताल शुरू किया। अल्पावधि में ही उन्होंने अपनी कुशलता, सेवावृत्ति और गरीबों के मददगार होने की ख्याति प्राप्त की। उन्होंने पांचकुवा विभाग अहमदाबाद में स्वर्गीय रणछोड़ भाई छोटालाल के स्मृति में धर्मदाय अस्पताल शुरू किया। फिर वह जिला सिविल अस्पताल के प्रमुख और बीजे मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर बने। सन 1833 में वे सहायक सर्जन बन एनाटोमी और फिजियोलॉजी विषय के प्राध्यापक बने। जनसेवा में भी लोकप्रिय बने। जनसेवा में लिप्त Dr. Nilkanthrai Chatrapati कॉलेज वो छात्रालय के प्रभारी बन विद्यार्थियों में भी लोकप्रिय बने। सन 1881 में जब वह हमेशा की तरह टेनिस खेल रहे थे तब उन्हें दृष्टिदोष होने का एहसास हुआ। आई उन्हें गेंद की दो दो प्रतिमाएं दिखने लगी। तब उन्होंने अहमदाबाद और बम्बई में प्रसिद्ध नेत्र चिकित्सकों से जांच और इलाज किया, पर डॉक्टर ने इसे रेटिनिटिस पिगमेंटोसा नामक दुर्धर बीमारी से उम्र के साथ बढ़ती हुई आयु के साथ व्याधि बढ़ने का प्रभाव है, इस पर कोई इलाज उपलब्ध नहीं है, ऐसी सलाह दी। Dr. Nilkanthrai Chatrapati के वैयक्तिक संबंधों में रहने वाले ब्रिटिश डॉक्टरों द्वारा भी निदान किया गया कि इस दृष्टिदोष में आंखों की रोशनी धीरे धीरे जाती रहेगी। Dr. Nilkanthrai Chatrapati दृष्टिहीन होने के उपरांत अपने चिकित्सीय और सामाजिक जीवन से वंचित हो गए। आई वे घोर निराशा और अपने साथी व्यवसायियों द्वारा उपेक्षा के शिकार बन गए। उनके सामने समस्या थी कि अपनी पत्नी और पुत्र और एक कन्या वाले परिवार का गुजर बसर कर बच्चों की परवरिश कैसी करे, जीवन यापन के लिए क्या व्यवसाय अपनाएं, आत्मसम्मानपूर्वक स्वाभिमानी जीवन कैसे अपनाकर स्वावलंबी बने। इसी उलझन में अंधत्व से प्राप्त परावलंबी, उपेक्षित और बेसहारा Dr. Nilkanthrai Chatrapati को प्रेरणा प्राप्त हुई। अपने पुराने सहयोगी Dr.
नानावटी और सर जॉन मिल्टन द्वारा लिखी हुई काव्य पंक्तियों से और पता चला लुई ब्रेल द्वारा विकसित अंग्रेजी ब्रेल लिपि का। उन्होंने उनके पुराने प्रशंसक डा। रीब जो रिटायर होकर लंदन वापिस जा चुके थे, उनसे संपर्क स्थापित कर Royal National Institute for the Blind से अंग्रेजी ब्रेल सीखने के लिए आवश्यक साधन सामग्री और साहित्य मंगवाया, जो डा। Nilkanthrai Chatrapati के जीवन में क्रांति लाने वाला महत्वपूर्ण साधन बन गया और डा। Nilkanthrai Chatrapati को मिली हुई प्रेरणा दुगुनी हो गई लुई ब्रेल और हेलन केलर ने प्राप्त की हुई जीवन की ऊंचाइयों से। यही वो पल था जो भारत देश में रहने वाली दृष्टिहीन व्यक्तियों की ज्ञान साधना की शुरुआत का। इसी पल ने डा। Nilkanthrai Chatrapati के जीवन में न सिर्फ क्रांति लाई, बल्कि भारत में रहने वाले सभी दृष्टिहीन व्यक्तियों के जीवन में और शैक्षणिक, आर्थिक, सामाजिक तथा व्यक्तिगत विकास के क्षेत्र में भी। इसी पल से शुरू हुआ अंधकल्याण में नया पर्व जो दे सके दृष्टिहीनों को स्वावलंबी, स्वाभिमानी और सम्मानपूर्वक जीवन। भारतवर्ष के अवकाश पटल पर उद्यमान हुआ वह जगमगाता सितारा, जिसकी रोशनी से चमचमाने लगा अंधकल्याण का क्षेत्र सारा। यही वह क्षण था ज्ञान ज्योति प्रज्वलित होने का। अंग्रेजी ब्रेल सीखने के बाद डेढ़ साल परिश्रम के पश्चात डा। Nilkanthrai Chatrapati ने अंग्रेजी ब्रेल लिपि के उच्चारण से मिलती जुलती मराठी, हिंदी और गुजराती ब्रेल लिपि तैयार की। इस कार्य में उनके मित्र और पी आर ट्रेनिंग कॉलेज के प्राचार्य श्री माधवराव देसाई, नडियाद सरकारी स्कूल के आचार्य श्री दत्तात्रेय गुप्ते तथा मान्यता प्राप्त उनके छोटे बंधु श्री हरिप्रसाद छत्रपति जो अहमदाबाद के प्रसिद्ध नेटिव माध्यमिक स्कूल के आचार्य थे, इनसे समय समय पर होने वाली चर्चा का अनमोल योगदान है। उस जमाने में समाज अंधविश्वास को बहुत ज्यादा महत्व देता था। घर के अंध व्यक्ति को जरूरत से ज्यादा संभाल कर कर ही अपने पापों का परिमार्जन होगा ऐसे समझा जाता था। अंध व्यक्तियों को पढ़ा लिखा कर उनका आर्थिक पुनर्वास करवाना धर्म के खिलाफ है। यह विचारधारा धर्म पंडित और समाज के मुखिया रखते थे। ऐसे वातावरण में दृष्टिहीनों के लिए स्कूल तथा प्रशिक्षण केंद्र शुरू करने के लिए कड़ा विरोध हुआ। इन सभी परिस्थिति के बावजूद और सभी तरह की कठिनाइयों से लड़ते लड़ते डा। Nilkanthrai Chatrapati जी ने अपने ही घर में दृष्टिहीनों के लिए स्कूल तथा प्रशिक्षण केंद्र शुरू किया।
जहां विद्यार्थियों को पढ़ाने में देवनागरी, गुजराती ब्रेल लिपि का उपयोग किया जाने लगा जो उन्होंने खुद विकसित की हुई थी। शिक्षा के साथ साथ विद्यार्थियों को संगीत, बेतकाम और बुनाई का प्रशिक्षण भी सम्मिलित किया गया, जिससे दृष्टिहीनों को आर्थिक पुनर्वास में पहल हुई। उस वक्त डा. Nilkanthrai Chatrapati जी की माली और आर्थिक हालत बहुत ही खस्ताहाल थी। उनके मुख्य रूप में आय उनको प्रतिमाह मिलने वाला सत्ताईस रुपये मात्र का निवृत्ति वेतन और जुबीली मिल अहमदाबाद में की हुई बीस हजार रुपये हजार मात्र की भागीदारी से मिलने वाली आय थी। स्कूल में दाखिल सभी विद्यार्थी गरीब थे, जिनसे फीस लेना भी नामुमकिन था। दिन ब दिन स्कूल में दाखिल होने वाले विद्यार्थियों के नंबरों में वृद्धि होने लगी। तब डा. Nilkanthrai Chatrapati जी ने धर्मपति, गादीपति और धार्मिक संस्थानों से मिली मदद प्राप्त करने के लिए प्रयास किए। डा. Nilkanthrai Chatrapati जी को श्री सयाजीराव गायकवाड़ संस्थान बड़ौदा से भी मदद प्राप्त हुई। इससे प्रभावित होकर बम्बई के राज्य के शिक्षा नियामक मंडल के प्रमुख श्री गेल्स प्रभावित होकर स्कूल का निरीक्षण करने आए और उन्होंने बम्बई राज्य सरकार को स्कूल का खर्च देने की सिफारिश की। यह प्रयत्न भी असफल हुआ, लेकिन स्कूल चलता रहा। उसी दौरान जानी मानी शिक्षाविद मिशनरी मिस शेरीफ डा. Nilkanthrai Chatrapati जी की ख्याति से प्रभावित होकर उनका कार्य देखने स्कूल आई। वह ब्रेल लिपि के इस्तेमाल से भी प्रभावित हो गई। सन 1901 में महारानी विक्टोरिया का स्वर्गवास हुआ। उनकी याद में बम्बई में Queen Victoria Memorial School for the Blind की स्थापना करने का फैसला किया गया। आर एम अल्पाईवाला उन दिनों में बम्बई में अंध कल्याण क्षेत्र के अग्रसर माने जाते थे। बम्बई राज्य के शिक्षा नियामक मंडल के प्रमुख श्री गेल्स ने श्री अल्पाईवाला से आग्रहपूर्वक सलाह देकर डा. Nilkanthrai Chatrapati जी की स्कूल के संचालक पद पर नियुक्ति करने की सिफारिश की। डा. Nilkanthrai Chatrapati जी को अपने अहमदाबाद स्कूल की और उसमें दाखिल विद्यार्थियों के भविष्य की चिंता थी, इसलिए उन्होंने उनके विद्यार्थियों को बम्बई में छात्रावास की सुविधा के साथ स्कूल में प्रवेश दिया जाएगा। इसी शर्त पर उन्होंने Queen Victoria Memorial School for the Blind का संचालक पद पर अपनी नियुक्ति को मंजूरी दी। इससे शिक्षा के लिए जरूरी साधन सामग्री मिलने में आसानी हो जाएगी और भारतवर्ष में कार्यरत दूसरे अंध विद्यार्थियों के लिए चलाई जाने वाली स्कूल तथा उनके कार्यरत शिक्षा विदों से भी अंध कल्याण के क्षेत्र में नई नई संकल्पनाएं विकसित करने में आसानी हो गई।
अंध व्यक्तियों के आर्थिक पुनर्वास हेतु डा। Nilkanthrai Chatrapati जी ने श्री शिवलाल मगनलाल जी की मदद से मिंगटन रोड बम्बई में उद्योग गृह की स्थापना कर संगीत, बेतकाम, बुनाई जैसा प्रशिक्षण शुरू किया। अपनी स्वर्गीय माता की स्मृति में श्री नरसिंहराव शिवाजी ने इस कार्य के लिए पचास हजार रुपये का दान दिया। उसी वक्त श्री अंडर्स नामक ब्रिटिश अमलदार ने Royal National Institute for the Blind की जैसी संस्था भारत में शुरू करने के लिए ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन की स्थापना बम्बई में करवाई, जिसमें अंध व्यक्तियों के लिए पूर्ण रूप से विकसित उद्योगगृह चलाने की जिम्मेदारी स्वीकार की। Queen Victoria Memorial School for the Blind की ख्याति देश भर होने से दृष्टिहीनों की शिक्षकों के लिए दानशूर लोगों से मदद मिलने लगी और मैसूर में भी दृष्टिहीनों के लिए स्कूल शुरू हो गया। वहाँ सभी जगह देवनागरी ब्रेल लिपि का इस्तेमाल होने लगा। खाडिया गोलवाड़, गुजरात के श्री प्राणशंकर ईश्वर ने अपने ही मकान में अंध और मूकबधिरों के लिए स्कूल शुरू की। उसी स्कूल का पहला विद्यार्थी बना उनका अपना ही पुत्र। इसी दौरान डा। Nilkanthrai Chatrapati जी ने भारत देश में औद्योगिक क्रांति के लिए जरूरी चीजों का उत्पादन, रॉ मटेरियल इन इंडिया नामक किताब लिखी, जिससे सरकारी अमलदारों में भारत के समाज सुधार को और व्यापारियों के डा। Nilkanthrai Chatrapati जी की काबिलियत का महत्व चर्चित होने लगा। उसी वक्त सरकार ने अंध और मूकबधिरों की शिक्षा और पुनर्वास कार्य को बढ़ावा देने के लिए समिति घोषित कर डा। Nilkanthrai Chatrapati जी को उसमें सम्मिलित कर लिया। उससे उनका संपर्क अपने देश में अलग-अलग जगहों पर दृष्टिहीनों के लिए चलाए जाने वाले स्कूल से और संस्थाओं से हुआ। उनमें ज़्यादातर संस्थाएं मिशनरियों के द्वारा चलाई जा रही थी। सभी जगह प्रादेशिक भाषा के लिए अलग-अलग ब्रेल लिपि प्रचलित थी, लेकिन उसमें एकरूपता नहीं थी। मिस शेरीफ अमृतसर में हिंदी, उर्दू और गुरुमुखी ब्रेल पढ़ाती थी। कु एकस्वीत, श्री नाल्स और श्री गर्थ वेट्स दक्षिणी राज्यों में ओरिएंटल ब्रेल प्रादेशिक भाषाओं के लिए सिखा रहे थे। बम्बई में भी दो अलग-अलग स्कूलों में अलग-अलग ब्रेल पद्धति सिखाई जाती थी। कुछ शेरीफ की लिपि अक्षरों पर आधारित थी तो डा। Nilkanthrai Chatrapati जी की उच्चारण पर। इससे विदेशों से ब्रेल में छपाई कराने वाली पाठ्यपुस्तकें और साहित्य के सही रूप से इस्तेमाल करने में बहुत सारी कठिनाइयां भी प्रस्तुत हो रही थी और एक स्कूल का विद्यार्थी दूसरे स्कूल में उपलब्ध किताबें तथा साहित्य नहीं पढ़ पाता था। भारत सरकार ने देहरादून में ब्रेल छपाई के लिए सुविधा उपलब्ध कर वहां सभी प्रादेशिक भाषाओं में पाठ्यपुस्तक और साहित्य छपवाने की कोशिश की गई।
लेकिन अलग अलग ब्रेल पद्धतियों से प्रादेशिक भाषाओं में किताबें छपवाना मुश्किल होने लगा। तब प्रादेशिक और देवनागरी भाषाओं में ब्रेल पद्धति के इस्तेमाल करने में एकरूपता स्थापित करने हेतु बम्बई में देश भर के शिक्षाविदों की परिषद का आयोजन किया गया, जिसमें प्रादेशिक भाषाओं में ब्रेल पद्धति में एकरूपता लाना, गुणवत्ता के आधार पर चुनाव और उसका महत्व इस पर ध्यान केंद्रित किया जाए, यह प्रयत्न भी असफल हुआ। सर जॉन सार्जेंट जो भारत सरकार शिक्षा विभाग के प्रमुख थे, उन्होंने सन 1940 में सभी शिक्षाविदों की परिषद का आयोजन किया, जिसमें भी बहुत सारे मतभेद हुए। आखिरी में सन उन्नीस सौ उनचास में भारत के केंद्र सरकार द्वारा यूनेस्को की सहायता प्राप्त करने का आग्रह किया। इस समय यूनेस्को के शिक्षा विभाग के प्रमुख संचालक प्रोमायुन कबीर द्वारा बैरूत में आयोजित सभा में ब्रेल लिपि के प्रादेशिक भाषाओं में इस्तेमाल किए जाने वाले पद्धतियों में एकरूपता लाना अनिवार्य किया और बम्बई में सर क्लांत मेजेंसीज ने इसी विषय पर सभा का आयोजन किया। उस सभा में डा। Nilkanthrai Chatrapati जी द्वारा अंग्रेजी ब्रेल के उच्चारण से मिलती जुलती ब्रेल पद्धति का देवनागरी और प्रादेशिक भाषाओं के लिए इस्तेमाल करने के लिए प्रस्ताव और उनके समर्थन में श्री आर एम अल्पाईवाला का आग्रहपूर्वक निवेदन स्वीकार कर लिया। तब डा। Nilkanthrai Chatrapati जी द्वारा उन्होंने विकसित की गई देवनागरी ब्रेल लिपि उनके मृत्यु पश्चात 29 वर्षों बाद एकरूपता प्रस्थापित करने में श्रेष्ठ मान ली गई। आज देवनागरी लिपि का प्रयोग न सिर्फ प्रादेशिक बल्कि पूरे विश्व की भाषाओं को लिखने या पढ़ने में हो रहा है। सन एक हजार आठ सौ तिरानवे में डा। Nilkanthrai Chatrapati जी ने अंग्रेजी ब्रेल लिपि का उपयोग कर देवनागरी लिपि जो प्रादेशिक भाषाओं को लिखने या पढ़ने के लिए विकसित की थी उसे सन उन्नीस सौ इक्यावन में विश्व स्तर पर मान्यता मिली। डा। Nilkanthrai Chatrapati जी की यही प्रतिभा पिछले 122 वर्षों से आज तक भारतवासी दृष्टिहीनों के जीवन में शिक्षा और ज्ञान की रोशनी फैला रही है। आज हमारे देश में अंध व्यक्ति शिक्षा, व्यवसाय और तकनीकी क्षेत्र में नई नई बुलंदियां छू रहे हैं। यह डा। Nilkanthrai Chatrapati जी के प्रतिभा की ही then मानी जा सकती है। अपने जीवन के आखिरी पल तक वह संसार के लिए भले की सोचते रहे तथा दृष्टिहीनों के ज्ञान और शिक्षा प्राप्ति में आने वाली खामियों को दूर करने के लिए कार्य करते रहे। अपने आंखों की रोशनी छत्तीसवें वर्ष में गंवाने के बावजूद भी उन्होंने अपने जीवन में जो मकाम हासिल किया उसकी तुलना विश्वभर के ज्ञानी और प्रतिभावंतों के साथ ही हो सकती है। डा।
Nilkanthrai Chatrapati जी जब दृष्टिवान थे और डॉक्टर की उपाधि हासिल कर समाज सेवा में रत थे। गरीबों की, अज्ञानियों की और अछूतों की निस्वार्थ सेवा कर रहे थे। उन्होंने अपने अंदर की प्रतिभा को बहुत सारी किताबें पढ़ समर्थ बना लिया था और उसके ही बल पर अपने अनुभवों को जोड़ वे वैद्यकीय, सामाजिक नशामुक्ति के क्षेत्रों में नए नए प्रयोग कर अनेक बुलंद ऊंचाइयां छूते रहे। जब वे समाज में प्रतिष्ठा पाकर गुजरात वर्नाक्यूलर सोसाइटी की सदस्यता से गौरवान्वित हो गए। उन्होंने महिला सशक्तिकरण, स्वास्थ्य, चिकित्सा सुविधा और इलाज के लिए अधिकाधिक प्रतिबद्धता की नीतियों को अमल में लाना शुरू किया। व्यसन मुक्ति और नशाबंदी के लिए वे समाज को जागरूक करने में जुटे रहे। इसलिए उन्होंने समाज में नशामुक्ति का संदेश फैलाने के लिए गोला और राणा जैसे नाटकों को लिखकर जगह-जगह उनके प्रयोगों का आयोजन किया। डा। Nilkanthrai Chatrapati जी के जीवन पर राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का प्रभाव था। वे खादी से बुने हुए कपड़े पहनते थे। सीधा साधा रहन, अनुशासित जीवन, नियमितता से वर्जिश, खेल कूद में रुचि, ग्रंथों का पठन तथा मनन, आदरणीय व्यवहार, नियमितता से अल्प भोजन, उच्च विचार और समाज के दुर्गुणों को दूर करने की प्रतिबद्धता यह उनके जीवन के महत्वपूर्ण अंग थे। यही दृष्टिकोण अपने संपर्क में आए हुए व्यक्तियों, सहपाठियों, विद्यार्थियों, सहचारियों, कर्मचारियों तथा कुटुंबियों में उतारने के लिए प्रयत्नशील रहे। हिंदू धर्म ग्रंथ श्रीमद् भगवद गीता उनकी आस्था थी और वे उसका पठन और मनन नियमित रूप से करते थे। उनके संबंध उस जमाने के ब्रिटिश नेताओं से भी रहे। उनका ज्ञान, प्रतिभा और सामाजिक कार्य में सहभाग से प्रभावित होकर उन्हें अलग-अलग समितियों का सदस्यत्व तथा प्रमुख पद दिया गया। अपने डॉक्टरी जीवन में उन्होंने लिखे हुए लेंसेट मेडिकल जर्नल में इंग्लैंड में प्रकाशित लेख, गुजरात वर्नाक्यूलर सोसाइटी द्वारा प्रकाशित होने वाली पत्रिकाओं में लेख, शराब के दुष्परिणाम विषय पर लिखी हुई पुस्तिका और प्रादेशिक वृत्तपत्रिकाओं में तथा मासिकों में लिखकर प्रकाशित किए गए लेख इनके समाज कार्य के और प्रतिबद्धता के रूप में योगदान की गवाह बन गए। उन्हें गुजरात वर्नाक्यूलर सोसाइटी के प्रतिष्ठित पुरस्कार से गौरवान्वित किया गया था। सन एक हजार आठ सौ बानवे साधारण पदार्थों में रसायन, सन एक हजार आठ सौ सत्तानवे भारतीय देहातों का आरोग्य, सन एक हजार आठ सौ सत्तानवे घर की आम वस्तुओं में रसायन, सन एक हजार आठ सौ निन्यानवे तात्काल इलाज और मदद, सन उन्नीस सौ फुर्सत की पत्ते का आनंद और ज्ञान, सन 1901 आरोग्य और सेवा, सन 1901 तथा जनता को हितकारी शरीर ज्ञान जैसे अलग-अलग विषयों पर वे समय-समय पर किताबों का प्रकाशन करते रहे।
जिनसे समाज शारीरिक स्वास्थ्य, शरीर विज्ञान, पदार्थ विज्ञान के बारे में जनता में जागरूकता फैलाई गई। श्री रजनी कुमार पंड्या ने उनकी जीवनी और उनके सेवा कार्य पर विस्तृत रूप से गुजराती टाइम्स ऑफ इंडिया में रोशनी डाली। डा। Nilkanthrai Chatrapati जी की इच्छानुसार राज्य सरकार में शिक्षा विभाग में प्राथमिक स्कूल में अंध संगीत शिक्षक की नियुक्ति की मंजूरी दी और अंध व्यक्तियों के लिए चलाए जाने वाले स्कूल में व्यावसायिक शिक्षा देने वाले प्रशिक्षण केंद्र भी शुरू किए गए। उस जमाने के प्रसिद्ध लेखक श्री हीरालाल पारेख ने अपने लेख में डा। Nilkanthrai Chatrapati जी के चारित्र्यवान, पुण्यशाली पुरुष, उद्धीरकर्ता, कर्तव्यनिष्ठ, आत्मनिष्ठ और ध्येयनिष्ठ जैसे पहलुओं को अपने लेख द्वारा दुनिया के सामने लाया। तो गुजरात वर्नाक्यूलर सोसाइटी ने डा। Nilkanthrai Chatrapati जी को शताब्दी पूर्व का ज्ञानदीप की उपाधि से गौरवान्वित किया। अहमदाबाद स्थित अंध कल्याण केंद्र और लायंस क्लब ऑफ नॉर्थ ने संयुक्त रीति से अंध कल्याण के क्षेत्र में अनमोल योगदान देने वाले व्यक्ति को डा। Nilkanthrai Chatrapati जी पुरस्कार से सम्मानित करने का फैसला सन 1977 से किया। इस पुरस्कार के सबसे पहले हकदार डा। राजेंद्र व्यास हुए। सन एक हजार आठ सौ चौवन में नीलकंठ राय जी ने अपने उनहत्तर वर्षों के जीवन काल में किए हुए सेवा कार्यों द्वारा भारतवर्ष के अवकाश पटल पर अमीट पद चिन्ह उद्धृत कर 11 सितंबर 1922 को अहमदाबाद में अपने मकान में आखिरी सांस ली और वह जगमगाता सितारा आसमान में ओझल हो गया। लेकिन डा। Nilkanthrai Chatrapati जी ने दृष्टिहीनों के लिए जलाई हुई ज्ञान ज्योति आज तक भारतवर्ष में सम्मानजनक और स्वाभिमानपूर्वक विकसित जीवन प्रदान करने के लिए प्रकाशमान है। डा। Nilkanthrai Chatrapati जी के अंधकल्याण के क्षेत्र में दिए हुए योगदान की स्मृति ज्योत प्रज्वलित रखने के लिए National Association for the Blind India ने अपने बम्बई स्थित पुनर्वास केंद्र से अच्छी तरीके से स्वयंपूर्णत्व हासिल करने वाले परीक्षार्थी को आज तक डा। Nilkanthrai Chatrapati पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। Hemant J Patil, Vision Insight Foundation, Dombivli.